हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 31 करेंगे, जो कि class 6 की है और सब्जेक्ट है साइंस। ये वर्कशीट फिफ्थ फरवरी 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट, भोजन के घटक पुनरावृत्ति। तो बेटा ये चैप्टर हम वर्कशीट में कर चुके हैं, अब आज हम इसकी रिवीजन करेंगे। संतुलित आहार, वह आहार जिसमें पोषक तत्व उचित मात्रा में और समानुपात में होते हैं, उसे जिससे मनुष्य का शरीर स्वस्थ रहे। तो देखो बेटा, वह भोजन जिसमें सभी पोषक तत्व मौजूद हो और उचित मात्रा में हो और सही अनुपात में हो, जिससे क्या होगा, मनुष्य का जो शरीर है वो स्वस्थ रहे, उसे हम संतुलित आहार कहते हैं। उसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन, खनिज लवण और पानी उचित मात्रा में होने चाहिए। तो देखो क्या क्या होना चाहिए उसके अंदर, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन, खनिज लवण और पानी, ये सभी उचित मात्रा में होने चाहिए। तो अगर हम संतुलित भोजन लेते हैं तो हम हेल्दी रहते हैं। तो इसीलिए बच्चे आप लोगों को भी संतुलित भोजन खाना चाहिए। अब देखते हैं क्या क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं। देखो क्या कहा गया है बेटा, प्रश्न नंबर 1, नीचे दिए गए खाद्य सामग्री में चुनकर संतुलित आहार की थाली बनाइए। तो बेटा देखो बहुत सारा खाने का सामान दिया गया है यहाँ पे, जो आपको पसंद है वो नहीं खाना, आपको यहाँ पे संतुलित भोजन खाना है। तो देखिए क्या क्या आएगा संतुलित भोजन में। केला यहाँ पे आप लिखेंगे, केला खा सकते हैं आप, दाल खा सकते हैं। देखो चाउमीन बेटा संतुलित भोजन नहीं होता है। पालक खाएंगे आप, ठीक है, घी भी ले सकते हैं। इसके अलावा आप ले सकते हैं संतरा, अंकुरित बीज तो बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं बेटा, गुड़ खाएंगे आप, अंडा भी खा सकते हैं, और अगर आप नॉन वेज हैं तो मछली भी खा सकते हैं, रोटी भी खाइए, डोसा भी आपके लिए अच्छा होता है, चावल भी अच्छा होता है, गन्ना, ये सब क्या आते हैं बेटा संतुलित भोजन के अंदर आते हैं। ये जो जिस पे भी राउंड किया गया है ये संतुलित भोजन में आता है। तो अगर आपकी डाइट पे ये सब इंक्लूड है, इसका मतलब कि आप संतुलित भोजन खा रहे हैं। हमें फ्रूट्स भी खाने चाहिए, दालें भी खानी चाहिए, चपाती, रोटी, चावल, डोसा, ये सब भी क्या है, इनमें भी देखो अच्छा कार्बोहाइड्रेट होता है, केला, फ्रूट्स, ये सब हमको हमारी रेगुलर डाइट में लेना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट, तो इस तरह से आप भी यहाँ पे संतुलित भोजन में क्या-क्या खाना है ये आप यहाँ पर लिख लेंगे। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। यहाँ पे बेटा लिखना है जैसे कि केला, इस तरह से आप लिख लीजिएगा। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्या कहा गया है, पोषक तत्व भोजन में वे यौगिक हैं जो हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं। तो देखो हम, हम हमेशा ये कहते हैं कि हमें पोषक तत्व अच्छी मात्रा में लेने चाहिए, लेकिन क्यों? क्योंकि पोषक तत्व हमारे शरीर में हमें क्या देते हैं, ऊर्जा प्रदान करते हैं, शरीर की मरम्मत और विकास में सहायता प्रदान करते हैं। शरीर में जो हमेशा मरम्मत मतलब कि शरीर में क्या होता है, देखो नई नई कोशिकाएं बनती रहती है, तो नई कोशिका बनती है उनको बनाने में और विकास करने में हेल्प करते हैं। विभिन्न जीवन प्रक्रियाओं को पूरा करने में मदद करते हैं। और हमारी दैनिक जो प्रक्रिया है, जैसे कि हम सांस लेते हैं, इसके लिए हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है, रक्त परिसंचरण होता है, मतलब हमारे शरीर में दैनिक बहुत सारी क्रियाएं होती रहती है जिसके लिए हमें ऊर्जा की और हमें चाहिए ताकत की ज़रूरत होती है। तो वो ताकत हमें कौन देता है, पोषक तत्व, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एंड विटामिन।
अब देखते हैं प्रश्न नंबर टू, क्या सभी मनुष्यों को एक ही मात्रा में पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है? नहीं बेटा, देखो हर किसी का शरीर है अलग होता है, छोटे बच्चों का, बड़े बुजुर्ग ना, इन सब का शरीर अलग अलग होता है और अलग अलग रह, जगह पे रहने वाले व्यक्तियों का भी शरीर अलग अलग होता है। तो अलग तो सभी व्यक्तियों को एक जैसे पोषक तत्वों की आवश्यकता नहीं होती, सबको अपने वातावरण के अनुसार अपने आसपास किस तरह वो रह रहे हैं उसके अकॉर्डिंग उन्हें पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। प्रश्न नंबर तीन, पोषक तत्वों के बारे में और जानने के लिए नीचे गए शब्दों को पूरा कीजिए। तो बेटा देखो क्या करना है आपको, यहाँ पे यहाँ शब्द दिए गए हैं, फिलिंग द ब्लैंक्स करना है। देखो यहाँ पे विटामिन तो हम लिख देंगे विटामिन, ठीक है, इस तरह से फिलिंग द ब्लैंक्स करना है आपको। वसा, यहाँ पे क्या लिख देंगे आप, वसा, ये क्या है, कार्बोहाइड्रेट ना, तो आपको फिलिंग द ब्लैंक्स करना है बेटा, ठीक है, ठीक है। इसके बाद ये क्या हो जाएगा बताइए, ये क्या है, प्रोटीन, और लास्ट में क्या हो जाएगा, पानी। तो ये सब है हमारे पोषक तत्व और ये हमें लेने बहुत ज़रूरी है हमारी डाइट में। तो बच्चे आज की जो वर्कशीट है इसको फिलिंग द ब्लैंक्स को कंप्लीट कीजिएगा। आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है, वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.